पूरे देश पर आतंक किया है तो अब उन लोग को लगा है कि असल में जिंदगी गाव आज हमारी टीम एक गाव में पहुंची है और उन गाव के लोगों से जानने कि हम कोशिश करेंगे कि इस करोना महमाई ते बचने के लिए वह लोग कितने जागरूख हैं और गाव के लोग अब गाव को कैसे डबलब करेंगे तो चलिए बहुत सारे लोग हैं बुजुर्ब बहुत कम है तो इदर कम है तो इसको और खतम करना है ना तो क्या क्या उपाय है इस पर बचने के लिए तो आपको क्या क्या जानकारी में लिए कर दोरी बजना कर रखना है और घर में रहना है तो आप कितना इसका सही पाहलं करते हैं अच्छा और तमाम जो गाव जो प्रदेश में थे अब अपने गाह में आ गए हैं वो लग पालंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है और जो तमाम लोग के लोग को गमार कहते थे अब आके इसी गाह में रह रहा है तो कहीं ने कहीं गाह के लिए तो गर की बात है अब क्या लग रहा है तमाम जो हम लोग की तर है तो उस तरह का मेहनत नहीं करना चाहता है सहर में एक भरम है कि हमारा इजद जाएगा रेपोटिसन जाएगा वह यहां से जाने के बाद किसी भी तरीके का काम कर लेगा तो यह सबसे बड़ी मानसिक्ता लोगों की चेंज नहीं हो रही है तो क्या लग रहा है लाग डाउन कि जीवन को नई तरीके से जीने के लिए सिखा रहा है और सबसे बड़ी बात क्या है लोगों के अंदर जो चीजे आ गई कि लोग आज पेट जीनाने के लिए नहीं काम करना चाहते हैं लोगों के अंदर जो दूसरे की परतियस परधा के चकर में कि उनका माकान बना हमारा माकान बन जाये तो पहिले का जीवन क्या था लोग पेड़ जी लाने के लिए खमाते थे और आज एक अलिसान बंगला बनाना चाहते हैं मौट साइकिल पड़ोसी का आ गया तो मौट साइकिल खाइदना चाहते हैं तो इसके चकर में कहीं ना कहीं अंधा धूंद विकास के चकर में लोग सहर के तरफ पलाइन करना सुरू कर दिये गा से लेकिन को रेनमा हमारी ने उनको पुना फिर से उस गाह में भेज दिया और लाचार मजबूर करके दर बदर भठका के भेजा है तुम्हारा परफेक्ट है क्योंकि लोग कह रहना कि सबसे बढ़िया मोर दिया यह जो लोकेशन हमारे साथ इसमें केमरे में आप सबको दीख रहा है आज के पंदर साल पहले ऐसे देखा जाता था बागीचे में लोग बैठेते बड़े बुजरुक बैठेते ते गाउं की बात होती चीज़ हाल चाल होता था लेकिन यह करोना आनेक पहले सब कुछ खतम होगे अथा लेकिन आज 15 साल बाद फिर वही आलाता हो गया आज सब लोग उसी बागीचे में बैठे हैं और डिस्कर्श कर रहे हैं जिन्दगी क्या है और जिवन का मतलब क्या है कुछ और लोग से बात करते हैं दादा जी क्या है आपका तबे ठीक ठाक है अच्छा यह क् करोना कैसे और यह रहा अच्छा अच्छा लिए तो आप अपधा रहा है यह साल मुझे लग रहा है जीने का साल है और जिन्दगी बती रही तो रुपिया पैता भी कमा लिए जाए गले साल में तो एक और वाइशाब है उन से बात कर लेते हैं वाइशाब क्या हल चाल है आपके बाद ना गम्चा है नमाज कहें और ना तोलिया है आपके साथ एक बच्ची भी है इसके जीवन का तो ख्याल किजिए फिराल दम लोगा पढ़े लिखे लग रहा है मुझे पिराल दम लोगा केले में इसलिए नहीं लगा है कि बिल्कुल हम कहीं वाले इलाके में नहीं है बिल्कुल को है अपने घर पे हैं दरवाजे पे लोग रहा है और किस्ते कौन मिलने का ये काई सेफ्टी जरूरी होता है ना हां सेफ्टी तो जरूरी होता है लेकिन फिर बिल्वे हम अपने आपको सेफ्टी महसूश कर रहा है इसलिए मैं निवेदन करता हूं कि आप मास्पी रखे अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक